नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी लोगों का? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही होंगे। ssc gd constable का मेडिकल चल रहा है, ऐसे में बहुत सारे आप कैंडिडेट्स मेडिकल पास करके आ रहे हैं, बहुत सारे कैंडिडेट्स को री मेडिकल मिल रहा है, बहुत सारे कैंडिडेट्स फेल भी हो रहे हैं। ऐसे में क्या आपको पता है कि फाइनल जब लास्ट तक आप पहुंचोगे तब तक कितने स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो मेडिकल को पास कर चुके होंगे, कितने स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो जॉब के लिए एलिजिबल होंगे, कितनों को बाहर करना पड़ेगा? अगर नहीं पता तो ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज की वीडियो में कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं आज तक के डेटा के हिसाब पर। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको मैं बता देता हूं, आपके टोटल कैंडिडेट थे वो बानवे हज़ार आठ सौ सतासी कैंडिडेट थे, ठीक है, इंक्लूडेड मेल प्लस फीमेल आपके, ठीक है। इतने लोग ऐसे थे जिन्होंने मेडिकल के लिए क्वालिफाई यहां पर किया था, ठीक है। अब बात करते हैं उसके बाद आपका मेडिकल स्टार्ट हुआ, और जो मेडिकल स्टार्ट हुआ तो फर्स्ट डे आपका जो रेशियो देखने को मिला था सेकंड डे तक वो 80% तक था। धीरे धीरे लोगों को पता लगने लगा कैंडिडेट्स को कि हाँ आपको री मेडिकल में 24 घंटे मिल रहे हैं, आपके अंदर कोई ऐसी बीमारी है जिसे आप करेक्ट नहीं कर पाओगे। तो कुछ ऐसे कैंडिडेट्स थे जो धीरे धीरे कम पहुंचने लगे सेंटर के ऊपर अपनी जो इलनेस है, अपनी जो बीमारी है उसको देखते हुए। तो फाइनली जो रेशियो चल रहा है वो 75 और 80 के बीच में चल रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर मानते हैं कि 92 87 में से 75% लोग ऐसे होंगे जो आपके प्रेजेंट हैं और 25% ऐसे होंगे आपके जो आपके एब्सेंट हैं यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं 75 की बात करता हूं तो 6 9 और आपका हो गया 6 5 7 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो मेडिकल के लिए यहाँ पर अवेलेबल है, और तेईस दो सौ उन्नीस, तेईस दो सौ उन्नीस ऐसे हैं जो यहाँ पर एब्सेंट रहे हैं, ठीक है, या अभी आने वाले टाइम तक रहने वाले हैं। अप्रोक्सीमेट आपके इसमें होगा कोई 500-700 ऊपर, 500-700 आपके यहाँ पर नीचे रहने वाले हैं, ठीक है। अब बात करते हैं मेडिकल पास को देखें। देखिए 60% का रेशियो चल रहा था आपके फर्स्ट डे के अंदर, जब तक था कि भाई 60% लोग पास कर रहे हैं। धीरे धीरे जो मेडिकल आपका स्टैंडर्ड्स होने लगे वो बहुत ज़्यादा लेवल जो है वो टाइट होने लगे। आपको वेट के अंदर भी 3 किलो तब भी देने लगे, आइज के अंदर भी आपको मिलने लग गया, नोकनी के अंदर भी आपको रीमेडिकल मिलने लग गया। ऐसे में 60 और 55 के बीच में ही जो है आपका वो रेशियो समट कर रह गया आपका किसका, जो पास करने वाले थे मेडिकल। तो चलिए अगर हम यहाँ पर बात करते हैं मैक्सिमम और मिनिमम की, यहाँ पर मैं बात करता हूँ 55% और यहाँ पर मैं बात करता हूँ आपकी 60% की, ठीक है। 69657 में से अगर आपके 55% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि आपके मेडिकल को पास यहाँ पर करते हैं तो वो हो जाता है आपका 38,311 आपका, ठीक है। और अगर 60% यहाँ पर करते हैं तो अप्रोक्सीमेट आप मानकर चलिए चालीस हजार के करीब, ठीक है, चालीस, बयालीस हजार के करीब, कुछ ऐड हमने ऊपर कर दिया है, इकतालीस हजार सात सौ कुछ था, लेकिन अप्रोक्सीमेट अब मान के चलते हैं आपका बयालीस हजार के करीब, ठीक है। सो फाइनली लास्ट तक आपके मैक्सिमम बयालीस हजार, ठीक है, और मिनिमम कितने आपके अड़तीस तीन सौ ग्यारह है। तो ये यहाँ पर आपके रेशियो के हिसाब से, लेकिन इसके अंदर भी आपके कैंडिडेट्स कुछ और ज़्यादा यहाँ पर कम होंगे। वो इसलिए होंगे कि कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको डॉक्यूमेंट्स के अंदर, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स के अंदर टाइम दिया गया है, उनका मेडिकल तो परफॉर्म करवा दिया बट उनको टाइम दिया गया है, तो ऐसे स्टूडेंट्स भी जो मेडिकली में जो डॉक्यूमेंट्स में अनफिट होंगे, ठीक है, मान लो प्रेजेंट है 69657, इसके अंदर से हमने फेल और पास का रेशियो निकाल लिया, लेकिन इसके अंदर से हमें वो माइनस अभी तक नहीं हुआ है जो आपके डीवी के अंदर क्या हो गए हैं, डीवी के अंदर आपके फेल हो गए हैं, ठीक है। मेडिकली और अनमेडिकली तो बाद की बात है, उसके पहले भी आपको डीवी में भी जो फेल होंगे वो और यहाँ पर आपके माइनस में जाएंगे, तो कुछ स्टूडेंट्स आपके और कम हो जाएंगे, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूं आपकी वैकेंसी की, ठीक है भाई, अगर मैं वैकेंसी की आपकी बात करता हूं तो 25 आपकी दो सौ इकहत्तर, पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर आपकी टोटल वैकेंसी है इंक्लूडेड मेल एंड फीमेल को करके। सो ऐसे के अंदर अगर यहाँ पर अगर आपके पचपन प्रतिशत पास करते हैं और अगर आपका पच्चीस दो सौ इकहत्तर ही बच्चे लेने हैं तो अप्रोक्सीमेट आपका तेरह हज़ार चालीस स्टूडेंट्स, और अगर बयालीस करते हैं और पच्चीस दो सौ इकहत्तर आपके यहाँ पर लेने हैं तो अप्रोक्सीमेट से सोलह सात सौ उनतीस कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनको बाहर यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है, बाहर यहाँ पर दोनों कंडीशंस के अंदर किया जाएगा। आपके सोलह सात सौ उनतीस में से कुछ डॉक्यूमेंट्स वाले और कम कर लो तो यहाँ पर कुछ माइनस में और बच्चे आपके चले जाएंगे, ठीक है, और इधर भी आपके कुछ माइनस में आपके चले जाएंगे, ठीक है। अब देखिए अगर आपका पचपन प्रतिशत स्टूडेंट ही ऐसे होते हैं जो आपके मेडिकल को पास कर पाते हैं, ठीक है, और उसके अंदर से आपके इतने स्टूडेंट बाहर करने हैं तो अप्रोक्सीमेट ये वैकेंसी का डबल ही हो गया आपका, ठीक है। क्यों पच्चीस लेने हैं, तेरह चार सौ चालीस करने हैं, तो वैकेंसी का कितना हो गया, तेरह दूनी छब्बीस, हाफ हो गया वैकेंसी का हाफ, ठीक है। इतने स्टूडेंट्स जो होंगे वो आपके बाहर करने पड़ेंगे और इधर आपके जो हैं वो इतने स्टूडेंट आपस में बाहर होंगे। अब यहाँ पर इतने स्टूडेंट्स को अगर बाहर, बाहर करना है तो कट ऑफ भी यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग ही वेरी करेगी, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था मेडिकल में जो पास होंगे, जितने आपके बच्चे बचेंगे उसी बेस के ऊपर ही आपका डिपेंड होगा कि आपका कट ऑफ कितनी बढ़ती है। अगर ये वाला केस अगर हम लेके चलते हैं तेरह वाला, तो इसमें कुछ और कम हो जाएंगे, डीवी वगैरह के अंदर भी निकल जाएंगे, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको आपको आ, फाइनली जो रीमेडिकल में पास होकर भी ऐड होंगे यहाँ पर, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको यहाँ पर रीमेडिकल भी दिया गया है, ठीक है, उसमें से कुछ पास भी होके आएंगे, कुछ यहाँ पर फेल भी होके आएंगे, ठीक है। तो कुछ पास का रेशियो माइनस कुछ डीवी का रेशियो मिलाकर लमसम जो आएगा वो यहाँ पर जोड़िया घटा हो जाएगा दोनों में, वो वाली बात की बात है। बट फिलहाल अप्रोक्सीमेट इतने बच्चे सोलह सत्रह हजार यहाँ पर और तेरह हजार यहाँ पर बच्चों को बाहर किया जाएगा। अब यहाँ पर आप इसके अकॉर्डिंग लगा सकते हो, अगर इतने बच्चों को बाहर करना है तो कट ऑफ आपकी कितनी ऊपर जानी चाहिए, ठीक है। सो यहाँ से आइडिया लग जाएगा। बाकी कट ऑफ के ऊपर एक कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो और आने वाली है आपके लिए। अभी थोड़ा मेडिकल और हो जाए, लास्ट के एक दो दिन बचेंगे तब आपके लिए मेडिकल की कट ऑफ लेके आएंगे।
उससे पहले एक एनालिसिस मार्क्स का आपके लिए लेके आएंगे, जिससे आपको लिए ये कंफर्म हो जाएगा कि हाँ इतने मार्क्स तक का कोई ना कोई तो यहाँ पर चांसेज ही हैं, ठीक है। क्योंकि मेडिकल पास करना ही नॉट सफिशिएंट, क्योंकि इसके बाद जो आपकी कट ऑफ होगी वो भी डिपेंड करेगी आपके सिलेक्शन के ऊपर। क्योंकि देखिए मान लो एक नंबर ऊपर है जिसका प्लस वन, वो भी यहाँ पर मेडिकल पास हो रहा है और प्लस सत्रह वाला भी यहाँ पर मेडिकल पास हो रहा है, ठीक है। सो यहाँ पर इसका सिलेक्शन होगा, इसका सिलेक्शन होगा, प्लस टू का होगा, ये मेडिकल पास हैं सारे, लेकिन इनके नंबर भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगे कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। और ये सारी चीज़ डिपेंड करेंगी सोलह सत्रह हज़ार और तेरह हज़ार के ऊपर कि ये स्टूडेंट्स का रेशियो अगर बढ़ता है तो कट ऑफ भी बढ़ जाएगी, ये जितना घटता जाएगा उतने ही कट ऑफ मार्क्स आपके घटते जाएंगे, ठीक है। सो अप्रोक्सीमेट इतने, ये जो पूरा एनालिसिस आज तक के बेस पर है कि अप्रोक्सीमेट आपके मैक्सिमम बयालीस हज़ार और मिनिमम आपके अड़तीस हज़ार के तीन सौ ग्यारह या अड़तीस पाँच सौ के करीबी कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो आपके मेडिकल को पास करेंगे, ठीक है, फाइनल तक। और इतने बच्चों को बाहर करना है और जो कट ऑफ बनेगी वो इन्हीं के ऊपर ही डिपेंड करेगी कि इनको बाहर कितना करना है। सेकंड, जो ये बच्चे हैं कौन से आपके पच्चीस दो सौ इकहत्तर, इनकी कट ऑफ कितनी है, ठीक है, इनके कट ऑफ मार्क्स कितने हैं, उन्हीं के ऊपर ही जो बच्चे लिए जाएंगे उनमें जो बच्चे मेडिकल पास हो रहे हैं उनके कट ऑफ कितनी है, उनके नंबर कितने ऊपर है। मान लो सत्रह प्लस वाले बच्चे के भी कमेंट्स आ रहे हैं मेरे नंबर ऊपर है, तो सत्रह वाले को भी कंसिडर किया जाएगा, देखा जाएगा कि आपके एवरेज नंबर कहाँ पर लाई कर रहे हैं, कि आपके पच्चीस ऐसी एक कट ऑफ निकाली जाएगी जहाँ पर पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर जो कैंडिडेट्स हैं आपके वो यहाँ पर क्या कर लिए जाए, फुलफिल कर लिए जाए, आपकी सीटों को भर सके और उसके बाद सारे बाहर हो जाए, तो एक ऐसा नंबर डिसाइड किया जाएगा। तो इसमें भी कट ऑफ आपकी कुछ वेरी करेगी, कितनी करेगी आपको और बता देंगे, लेकिन फिलहाल के लिए यही एनालिसिस था कि फाइनली तक आपके इतने बच्चे बाहर होंगे और इतने बच्चे आपके मेडिकल पास करेंगे, ठीक है। सो स्टे ट्यून्ड, आपके लिए जल्दी वीडियो आएगी, ठीक है। और साथ में ही हिस्ट्री की क्लास के एक कंप्लीट हिस्ट्री मैराथन क्लास कल आ रही है, सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल मिलते हैं रिकॉर्डेड आपके कंप्लीट हिस्ट्री, आपकी एंशिएंट, आपकी मेडिवल, आपकी मॉडर्न, सारे आपको पॉइंट टू पॉइंट पे हम उनको पढ़ते हुए चलेंगे। पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स से हम उनको स्टडी करेंगे, जिनसे आपको समझना आसान होगा। और एग्जाम आप कोई भी, भी बैठ जाना, चाहे Delhi police, ssc gd, CHSL, CGL या कोई भी स्टेट लेवल एग्जाम, हिस्ट्री उससे बाहर आपको नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। सो अभी के लिए क्लास में इतना ही, अभी के लिए अब मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक ले इजाज़त दीजिएगा, नमस्कार।